दोस्तों, online courses करने के लिए हर साल या फिर मैं कहूँ हर महीने बहुत सारे स्टूडेंट्स की एप्लीकेशंस मूव होती है अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना चाहते हैं स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स जो एडमिशन लेते हैं अलग अलग तरह की यूनिवर्सिटीज़ में online courses के लिए, subharti university, shoolini university, Mangalayatan university, amity university, lovely professional university, बहुत लंबी एक लिस्ट है जहां पर online courses को चलाया जाता है। online courses को चलाने के लिए दो तरीके वैसे तो होते हैं। एक तो होता है डैब का परमिशन लेने के बाद में प्लस में नैक का ए प्लस एक्रेडिएशन होना चाहिए यूनिवर्सिटी को, या फिर कई सारी यूनिवर्सिटीज़ के पास एनआईआरएफ की रैंकिंग भी होती है, मतलब कि एनआईआरएफ में हंड्रेड की लिस्ट में यूनिवर्सिटीज़ आती हैं तो भी वो online courses करा सकती है। हमारे पास बहुत दिनों से जो क्वेरी लगातार आ रही थी कि हम वीडियो बनाएं jaindeemedtobeuniversity पर। jaindeemedtobeuniversity जो कि कर्नाटका में मतलब बेंगलोर में यूनिवर्सिटी स्थित है, और jaindeemedtobeuniversity उन्हीं सब यूनिवर्सिटीज में से एक है जितनी भी डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटीज चलती हैं अपने देश में अलग अलग राज्यों में। टोटल की बात करें तो 136 total deemed to be universities है, और हम अगर सिर्फ कर्नाटका की बात करें तो कर्नाटका में ही सिर्फ 15 total deemed to be universities चलती हैं। ज्यादा कुछ जानने के लिए कि जैन यूनिवर्सिटी कौन-कौन से कोर्सेज करवाती है, कैसे उसको डैब का अप्रूवल है, एनआईआरएफ की रैंकिंग में कैसे चेक करेंगे और कौन-कौन से कोर्सेज हैं यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर, ज्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है यूनिवर्सिटी इंडिया। मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। दोस्तों, जैन यूनिवर्सिटी कहें या फिर हम कहें jaindeemedtobeuniversity, दोस्तों ये जैन यूनिवर्सिटी पहले कॉलेज हुआ करता था, श्री भगवान महावीर जैन कॉलेज, जो कि 1990 में स्टैब्लिश हुआ। इसके बाद ये यूनिवर्सिटी बना और यूनिवर्सिटी का जो फॉर्मर नेम था श्री भगवान महावीर जैन कॉलेज, ये उसका पहले का नाम था कॉलेज का। वाइस चांसलर जो यूनिवर्सिटी के हैं डॉक्टर राज, जो कि बेंगलोर से हैं, और डॉक्टर जे लेथा जो कि कोची से हैं। बेंगलोर कर्नाटका में यूनिवर्सिटी है ये, और इसकी जो यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट है वो है W W W dot Jain university dot A C dot in. ये तो था कुछ विकीपीडिया पे जो यहाँ पे डिटेल्स मेंशन है, ये तो कुछ डिटेल्स थी जो कि विकीपीडिया पे अपडेट थी। अब हम बात करते हैं सीधा यूनिवर्सिटी के बारे में। दोस्तों, अपने देश में टोटल चार सौ बयासी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं। जैसे बाकी यूनिवर्सिटीज चलती हैं उसी तरह से ये भी एक यूनिवर्सिटी प्राइवेट यूनिवर्सिटी चलती है। और जैसे देखा जाए तो जो यूजीसी एक्ट है 1956 का, उसके सेक्शन टू एफ के तहत सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज बनाई जाती हैं। और इस वीडियो में आपको बताएंगे कैसे इस यूनिवर्सिटी को आप यूजीसी पर चेक करेंगे, यूनिवर्सिटी के पास अप्रूवल्स कौन-कौन से हैं, कौन-कौन से कोर्सेज यूनिवर्सिटी करवाती है, आप एडमिशन कैसे लेंगे। साथ ही जब भी यूनिवर्सिटी का प्रोस्पेक्टस हम तक पहुंचेगा, हम उस प्रोस्पेक्टस के साथ भी यूनिवर्सिटी के बारे में और भी बहुत कुछ आपको बताएंगे और साथ ही आपके हर तरह के डाउट्स को क्लियर करने की कोशिश जरूर करेंगे। अगर यूनिवर्सिटी को विजिट करने का मौका मिला तो उस पर भी वीडियो बनाएंगे और पॉडकास्ट करने की कोशिश करेंगे यूनिवर्सिटी के जो भी वाइस चांसलर है, चांसलर या रजिस्ट्रार साहब के साथ। और दोस्तों, अगर आप चाहते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना या जिस भी कोर्स को आप करना चाहते हैं, Whatsapp करें। हो सकता है इस यूनिवर्सिटी के साथ साथ हम और भी दूसरी यूनिवर्सिटीज के बारे में आपको सजेशन दे सकें और आप अपनी अच्छी यूनिवर्सिटी का और अच्छे कोर्स का चयन कर पाएं। दोस्तों, यूनिवर्सिटी की ये है ऑफिशियल वेबसाइट। ऑफिशियल वेबसाइट में ही आप अगर जानना चाहते हो online courses के बारे में, क्योंकि online courses के बारे में ही ये पूरा वीडियो है, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर आइए, जो वेबसाइट मैंने आपको बताई jainuniversity.ac.in। इसमें आने के बाद में एकेडमिक्स में आइए। एकेडमिक्स में आप आएंगे तो नीचे आने के बाद जैन ऑनलाइन प्रोग्राम्स लिखा हुआ है। तो जैसे ही आप जैन ऑनलाइन प्रोग्राम्स में आएंगे तो यहाँ प्रोग्राम्स की एक डिटेल है। डिटेल मतलब कि मास्टर्स में कौन कौन से प्रोग्राम करवाती है यूनिवर्सिटी, वो है mba. mba किस किस में है? mba मार्केटिंग में है, फाइनेंस में है, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में है और जनरल मैनेजमेंट में है। साथ में यूनिवर्सिटी एमसीए करवाती है, MCA computer science and IT, data analytics, साथ में ही है साइबर सिक्योरिटी और फुल स्टॉक डेवलपमेंट। साथ में ही यूनिवर्सिटी के पास एमकॉम है, MCom accounting and finance, professional accounting and finance, और साथ में ही international finance and accredited by ACCA UK। और एमए यूनिवर्सिटी करवाती है, एमए में है इंग्लिश, इकोनॉमिक, पब्लिक पॉलिसी। अब इनके अलावा बात करते हैं बैचलर में। बैचलर में यूनिवर्सिटी बोलती है कि वो बीबीए करवाते हैं। बीबीए किस में करवाते हैं? ह्यूमन रिसोर्सेज मैनेजमेंट, फाइनेंस में, मार्केटिंग में और डिजिटल मार्केटिंग में। और बीकॉम के अंदर क्या है? Accounting and finance, corporate accounting और इंटरनेशनल फाइनेंस एंड अकाउंटिंग। ये कुल जो कोर्सेज टोटल जो यूनिवर्सिटी के पास है, मतलब कि चार तो ये कोर्स हुए mba, एमसीए, एमकॉम, एमए, और दो कोर्स हुए यूजी में, छह कोर्स टोटल यूनिवर्सिटी अपनी वेबसाइट पर मेंशन करती है कि हम इन कोर्सेज में ऑनलाइन एडमिशन लेते हैं। पर दोस्तों आपको जाना चाहिए इसका डेब को चेक करने के लिए, डेब ने अप्रूवल किस किस कोर्स का दिया है। सबसे पहले आप गूगल पे जाएंगे, डेब टाइप करेंगे, DEB distance education bureau, university grants commission के अंडर काम करता है distance education ब्यूरो। ये distance education ब्यूरो पहले डिस्टेंस के नाम से चलता था, मतलब कि इंदिरा गांधी के अंडर ही इसको रेगुलेट किया जाता था, पर बाद में इसको यूजीसी के अंडर डाल दिया गया distance education ब्यूरो को। यहां पर आने के बाद में दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो मेरी आपसे गुजारिश है, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारी वीडियो को अभी लाइक करें, चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, जो कि आपके लिए बिल्कुल फ्री है, बट इससे हमें प्रोत्साहन मिलता है, मोटिवेशन मिलता है इसी तरह की एजुकेशनल वीडियोस आप तक पहुंचाने के लिए। ये जो खुला हुआ है ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग, यहां पर आप ये देख रहे हैं, यहां पर 2023 और 24, 2023 और 24 पर क्लिक करेंगे तो ये आपके सामने खुल जाएगा पूरा ये इंटरफेस। इस पर क्लिक करेंगे लिस्ट टू पर, लिस्ट टू पर क्लिक करते हैं तो ये लिस्ट आपके सामने आती है। यहां पर आप टाइप कीजिए जैन, Jain deemed to be university आ गया है। अब यहां पर आप देखोगे तो बैचलर ऑफ आर्ट्स में कॉम्बिनेशन है तीन सब्जेक्ट्स का, बैचलर ऑफ कॉमर्स में मतलब बैचलर ऑफ कॉमर्स बीकॉम की बात कर रहे हैं एप्लीकेशंस की, बैचलर ऑफ साइंस की बात कर रहे हैं कॉम्बिनेशन तीन सब्जेक्ट्स का, बैचलर ऑफ कॉमर्स यहां पर दोबारा से आता है, bachelor of business administration BBA university course करा सकती है, मास्टर ऑफ आर्ट्स में इकोनॉमिक्स करा सकती है, मास्टर ऑफ कॉमर्स करा सकती है, साथ में ही मास्टर ऑफ साइंस साइकोलॉजी करा सकती है, मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन मतलब mba करा सकती है, master of computer application MCA करा सकती है। ये तो डेब ने इनको मान्यता दी है इस यूनिवर्सिटी को ये सब कोर्सेज कराने की। साथ में यूनिवर्सिटी की आप वेबसाइट देखते हो तो यहां पर ये लोग मेंशन करते हैं एनआईआरएफ के बारे में भी। तो हम एनआईआरएफ के बारे में भी चेक कर लेते हैं थोड़ा सा कि एनआईआरएफ क्या बोलता है। दोस्तों ये है एनआईआरएफ की वेबसाइट nirfindia.org, जो कि national institutional ranking framework ministry of education के द्वारा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा चलाई जाती है। यहां पर आप क्या करेंगे, जैसे आप यहां खोलेंगे तो रैंकिंग आती है 2023 की। 23 पे आप क्लिक करेंगे तो यहां पर आएगा यूनिवर्सिटीज, यूनिवर्सिटीज को आप क्लिक कर दीजिए। अब जो पूरी लिस्ट खुली टोटल 100 यूनिवर्सिटीज की लिस्ट है ये, क्योंकि 100 की ही लिस्ट ये लोग जारी करते हैं। ये बोलते हैं कि 68 नंबर पे हमारा नाम है जैन यूनिवर्सिटी बेंगलोर, मतलब यूनिवर्सिटी नैक तो है ही है, डेब का अप्रूवल है, साथ में ही यूनिवर्सिटी के पास एनआईआरएफ की रैंकिंग 68 भी है। ये काफी अच्छी चीज है दोस्तों, इस यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन ले सकते हैं। यह है यूजीसी का अपडेट। यूजीसी की वेबसाइट पर जब आप आते हैं तो आने के बाद में HEIS जो दिख रहा है आपको, यहाँ क्लिक करते हैं, डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी पे जाओगे तो ये खुलकर आएगा आपके सामने, जिसमें कि टोटल यूनिवर्सिटीज यहाँ पर दिखा देगा आपको जब यहाँ पे आप आते हो। जैसे कि आप अभी हम डीम्ड पे द्वारा क्लिक करते हैं तो 136 total deemed to be university चलती हैं इंडिया में। नीचे आप यहाँ जाओगे कर्नाटका पर, कर्नाटका क्लिक कर दिया तो कर्नाटका में क्लिक करने के बाद में टोटल 15 यूनिवर्सिटीज चलती हैं। 15 में से जैन 56 नंबर पर आपको जैन दिखता है, Jain deemed to be university ये है। अब साथ में इसको वेबसाइट दे सकते हो, उसके व्यू वेबसाइट करोगे तो सीधा आपको वेबसाइट से इंटरलिंक कर देगा। और ये यूनिवर्सिटी एडमिशंस लेती है, एडमिशन आप ले सकते हैं दोस्तों। हालांकि जैन पर हम बहुत जल्दी वीडियो लेकर आएंगे जिसमें आपको बताएंगे यूनिवर्सिटी की किस कोर्स की कितनी फीस है, यूनिवर्सिटी कब बनी और कौन कौन से कोर्सेज चलाती है, इन सब पर भी बहुत जल्दी वीडियो लेकर आएंगे दोस्तों। वीडियो का आप इंतजार करें। वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो से कुछ वैल्यू मिला हो, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में लगा bell icon जरूर दबा दें, अपने दोस्तों परिजन परिवार तक शेयर करें ताकि वो भी अपने आप को जानकार बना सके। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।